हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं indiabulls housing finance की। क्विकली analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो indiabulls housing finance में आप देख रहे होंगे कि स्टॉक में आज यहाँ भी हैवी सेलिंग देखने को मिली है। वेल, अगर इंडिया बुल की बात करें तो स्टॉक इतना ढीठ हो रखा है फिलहाल के लिए स्टॉक उठने का उतना नाम नहीं ले रहा है जितना गिरने का। अभी देखें कंसिस्टेंटली पाँच छः दिन से ये फॉल था, आज एक वो बड़ा फॉल लेके आया, तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को ये बहुत ज़्यादा परेशान करके रखे हैं। रिटेलर्स तो इसमें बहुत ज़्यादा परेशान है क्योंकि बहुत हाई पे बाइंग है लोगों की और कहीं ना कहीं ये उतनी लेवल तक पहुंच ही नहीं पा रहा है। आप देखें बाइंग कहाँ पे है स्टॉक्स में, लोगों ने बहुत ऊपर पे बाय कर रखा है, तो उम्मीदें इसमें टूटी हुई हैं लोगों की। अगर स्टॉक को ऊपर की दिशा में यहाँ कहीं से पकड़ा जाए तो अभी भी स्टॉक आप देखें तो कितने 85% डिस्काउंट पे ऑलमोस्ट 85 टू 89, तो बहुत बुरे हाल हैं indiabulls housing finance में। फिलहाल आज देखें तो स्टॉक में जो फॉल है वो जाहिर सी बात है क्योंकि मार्केट क्रैश हुआ है तो इसी वजह से फॉल हुआ। क्रैश की वजह बता देता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे कि क्रैश क्यों हुआ है। क्रैश आएगा क्योंकि यह फाइव की रीजन है spook the Indian stock market today. तो पहला तो जियोपॉलिटिकल कंसर्न्स निकल के आया, tension in the Middle East and the Red Sea escalated denting investor sentiment, एक तो ये हो गया। रेड सी का इशू वो चल ही रहा है, एक दो महीने हो गए खत्म नहीं हो रहा है। Israeli military on Tuesday said its 24 soldier were killed in Gaza, but Israeli military वाला अब इतना इफेक्टिव नहीं रहा है क्योंकि छः महीने हो गए इस चीज़ को। बाकी देखें तो बैंकिंग स्टॉक्स में जो सेल ऑफ चल रहा है दो तीन दिन से वो कहीं ना कहीं ज़्यादा अफेक्टेड है क्योंकि इसमें आप एच डी एफ सी का कंसिस्टेंटली फॉल देख रहे हैं तीन दिन से, और उसी की वजह से fall in index heavy weight. आज इंडेक्स में एक हैवी वेटेड जितने भी स्टॉक्स हैं जैसे H D F C, Reliance, S B I, Coal India, Axis, IndusInd, Tata Motors, ये भी उसी रैली में शामिल हो गए। तो मिड कैप स्मॉल कैप भी ज़्यादा अफेक्टेड हुए हैं, इसी वजह से ये फॉल और इंक्रीज हो गया। और निफ्टी जब माइनस दो सौ क्रॉस किया तो वो एक सडन पैनिक सेलिंग क्रिएट हो गई और 200 से 300 पहुंचने में ज़्यादा समय नहीं लगा। तो यहाँ पे आप देखें फिर एफ आई आई की जो सेलिंग हैगी, sustained outflow of foreign fund from domestic equity market also dented sentiment. F I I have offloaded Indian equity worth more than 23,000 C R in January so far. बाकी आप देखें तो टेक्निकल फैक्टर्स जो निकल के आ रहे हैं जो कि जायज़ है कि within range of 21,500 to 21,700 आज यहाँ तक गया बट सस्टेन नहीं किया आज 21,500, और साथ ही साथ आज ये भी टेस्ट हो गया 21,300, ये भी ब्रेक हुआ। तो कल निफ्टी अगर फर्दर फॉल करता है तो 21,000 भी टेस्ट होगा, क्योंकि उसी हिसाब से जिस हिसाब से निफ्टी फॉल कर रहा है कहीं ना कहीं आप देखें majority of the stocks correction ले रहे होंगे और करेक्शन एक हेल्दी करेक्शन है देखा जाए तो, क्योंकि जिस हिसाब से इंडियन इक्विटीज़ भागती जा रही थी तो एक करेक्शन नेसेसरी था, वो बनते हुए नजर आ रहा है। वहीं बात करें तो इंडिया बुल की, तो यहाँ पे आप देखें सेलिंग कहाँ से शुरू हुई है।
दो सौ पाँच से हैवी सेलर्स एक्टिव हुए और स्टॉक को गिराया, और स्टॉक ने आज जो बायर्स एक्टिव कहीं ना कहीं हुए वो चैनल के अंदर आ गया स्टॉक गिर के। तो कहीं ना कहीं आप देखें तो कल इन्वेस्टर्स थोड़े और वीक देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि स्टॉक में आप देखें चैनल के अंदर क्लोजिंग होना इज समथिंग कि यहाँ पे सपोर्ट ब्रेक हो गया 187 का और स्टॉक वापस से अंदर आ गया तो 183 आ गया। तो यहाँ पे 183 कब था? नवंबर में था, तो दिसंबर एंड ऑलमोस्ट जनवरी का एंड ही आ गया है। अब अब फिर से 183 आ गया। तो इसीलिए मैं लोग, लोग मेरे से पूछते हैं ना जबकि सर इसमें इतना होल्ड करके रख लूँ, दो महीने में कितना पहुँच जाएगा? कोई भरोसा नहीं है ब्रदर कि आप दो महीने में कितना पहुँच जाएगा। अगर होल्ड करना है तो कुछ ऐसे stocks पकड़ो जिनके बारे में, जैसे आर वी एन एल हो गया, रेलवे के stocks अच्छे चल रहे हैं, उनमें आप लॉन्ग टर्म होल्डिंग ढूंढो। अब इंडिया बुल में आप क्या ही लॉन्ग टर्म होल्डिंग ढूंढोगे? यहाँ पे आप देख लें कि इंडिया बुल में अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप बैठे हैं कि इधर पे देखो ट्वेंटी फर्स्ट जून में स्टॉक 308 था, अब 308 की जगह स्टॉक को आज की डेट में 600 प्लस होना चाहिए था, बट यहाँ पे आप देखें स्टॉक कहाँ चल रहा है, 185, उसका भी आधा ही हो रखा है। तो ये कुछ ऐसे stocks हैं जो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से बिल्कुल ही बेकार हैं, इनमें तो इन्वेस्ट किया ही मत करो। अगर करना है तो ट्रेड के लिए सही रहते हैं ये स्टॉक के, आपको कुछ समय का मोमेंटम अपवर्ड मिलता है, साइडवेज आते हैं, जैसा कि यहाँ हुआ है, अपवर्ड गए then sideways and then the pull back is started. तो यहाँ पे कुछ ऐसे stocks ये ट्रेडिंग के लिए बेहतर रहते हैं। अब बात करते हैं कि कल क्या और फॉल होगा। तो कल की फॉलिंग की बात है तो अगर ये स्टॉक ये सपोर्ट ब्रेक करता है 183 का तो फर्दर फॉलिंग आपको स्टॉक में दिखेगी। तो 177 एंड 175, 175 is psychological level as well, तो वहाँ तक की रैली दिखा सकता है। अगर वो भी ब्रेक होता है तो स्टॉक 168 देखने को मिलेगा। बात करें कि ऊपर जाएगा कितना जाएगा, तो यहाँ पे अगर सपोर्ट बन जाता है स्टॉक का, सस्टेन कर लेता है 189, बिकॉज 189 ही एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हुए नजर आ रहा है, तो ऊपर की दिशा में फिर स्टॉक 200 के आंकड़े की तरफ फिर से भागने की कोशिश करेगा, बिकॉज 200 अब फिर से एक हर्डल हो गया है जो कि पहले सपोर्ट था, और हर्डल छोटा मोटा नहीं है, क्योंकि आप देखें कितनी मुश्किल हुई थी निकलने में 200 को, और यहाँ भी गिरने में भी दिक्कत हुई, तो कहीं ना कहीं अब फिर से ऊपर चढ़ने में स्टॉक को दिक्कत होने वाली है। दो सौ, दो सौ सस्टेन करेगा तो 205, 206, इससे ज़्यादा टारगेट्स नहीं है फिलहाल के लिए। बाकी इंडिया बुल में एक चीज़ पर नज़र और रखिए कि स्टॉक के नतीजे भी पास ही में सेवेंथ फैब को नतीजे हैं, तो अगर नतीजे थोड़े गड़बड़ रहते हैं तो फिर इंडिया बुल को भूल ही जाइए कि स्टॉक फिर आने वाले दिनों में अच्छा खासा भागेगा। ये साइडवेज रहेगा कुछ दिनों तक तो, और फिर धीरे धीरे पोटेंशियल पकड़ेगा, वो देखा जाएगा तब की तब है। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.